इस समय हम अंजी खड पर हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से गहरी गहरी वादियाँ हैं। साथ ही साथ यहाँ पर जो काम चल रहा है, अगर हम उसकी बात करें तो USBRL का ज़बरदस्त काम चल रहा है। और यहाँ जो पुल आप देख रहे हैं वो अंजी खड पुल है और यह पुल अपने आप में अनोखा पुल है। अनोखा पुल इसलिए है क्योंकि यह भारतीय रेलवे का पहला केबल आधारित पुल है और केबल आधारित पुल है। इस तरीके का पुल पूरे देश में कहीं पर नहीं है। और अंजी पुल का जो निर्माण है इसको भारतीय रेलवे की सबसे बड़ी चुनौती माना जा रहा था, क्योंकि उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक का ये महत्वपूर्ण लिंक है, ये बहुत महत्वपूर्ण कड़ी है। जैसा कि पुल एक जगह को दूसरी जगह से जोड़ते हैं, उसी तरीके से यह पुल कटरा से आने वाली लाइन को सीधा सीधा बनिहाल के लिए जोड़ती है। अंजी खड पुल जम्मू और कश्मीर में है, कटरा और रियासी को जोड़ती है और देश का पहला केबल आधारित रेल पुल है। यह पुल हिमालय के पहाड़ों में स्थित है, क्योंकि इस जगह की अगर हम बात करें तो यह दुर्गम जगह है, क्योंकि यहाँ पर रेलवे के प्रोजेक्ट से पहले यहाँ जो रोड आपको दिख रही है वो रोड नहीं हुआ करती थी। और इस पुल की कुल लंबाई 725.5 मीटर है और इसको अलग-अलग भागों में विभाजित किया गया है। अगर हम रियासी की तरफ की बात करें तो 120 मीटर लंबा जो अप्रोच पुल है इसको सहायक पुल भी कहा जाता है। कटरा छोर पर 38 मीटर लंबा अप्रोच ब्रिज है, इसको सी ए टू कहा जाता है। गहरी घाटी को पार करता हुआ मुख्य पुल है, चार सौ तिहत्तर दशमलव दो पाँच मीटर केबल आधारित पुल। और इसके आगे एक तटबंध बनाया गया है जो चौरानवे दशमलव दो पाँच मीटर है, मुख्य पुल और अप्रोच पुल के बीच में स्थित है। और Anji Khad Bridge अपने आप में अलग है, डिफरेंट है, क्योंकि अगर हम इसकी कई खासियत की अगर हम बात करें तो ये आ, कहा जा सकता है जो पुल की कुल लंबाई 725.5 मीटर है, इसमें से चार सौ तिहत्तर दशमलव दो पाँच मीटर की लंबाई वाला मुख्य पुल है, 120 मीटर लंबाई का सहायक पुल है, कटरा छोर पर 38 मीटर का अप्रोच पुल है और चौरानवे दशमलव दो पाँच मीटर लंबाई का केंद्रीय तटबंध शामिल है। और यहाँ की जो सबसे बड़ी खासियत है वो बीच में उठा हुआ जो हिस्सा आपको दिख रहा है इसको सेंट्रल पायलन कहा जाता है। ये सेंट्रल पायलन धुरी पर संतुलित एक असिमेट्रिकल केबल आधारित पुल है। असिमेट्रिकल मतलब यानी इसमें सिमेट्री नहीं है, एक तरफ कुछ अलग आकार है, दूसरी तरफ दूसरा आकार है। और पुल के डेस्क की कुल चौड़ाई 15 मीटर है। और यह पुल अगर हम इसकी बात करें तो इसमें जो केबल लगाए गए हैं उन केबल्स की अगर हम बात करते हैं तो इसमें छियानबे केबल का इस्तेमाल किया गया है और इनकी लंबाई भी अलग-अलग है, बयासी मीटर से लेकर दो सौ मीटर तक की लंबाई है। तो ये अपने आप में ज़बरदस्त पुल है और यह पुल जल्द ही यातायात के लिए खोला जाएगा। अभी की अगर हम बात करें तो एक बड़ी चुनौती पूरी कर ली गई है और यहाँ पर जो सारे के सारे केबल्स हैं उनको लगा दिया गया है और केबल्स लग चुके हैं। कुछ ही दिनों में यहाँ पर पटरी बिछाने का काम भी शुरू कर दिया जाएगा। कैमरामैन शकील के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, Anji Khad Bridge.